जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। देश के अलग अलग हिस्सों में Agneepath जो scheme नहीं आई है army की तरफ से, भारत सरकार की तरफ से, उसको लेकर विरोध प्रदर्शन हुए। एक समय था जब इस देश को गांधी का देश कहा जाता था। गांधी के देश में जो भी कोई विरोध प्रदर्शन होते थे सभी शांति के तरीके से होते थे। या फिर हम गांधी की बात तो छोड़ ही दें, अगर हम दूसरे देशों में भी देखें तो जहाँ पे भी प्रदर्शन होते हैं वहाँ पर एक चीज़ देखने को मिलती है कि पब्लिक प्रॉपर्टी को नुकसान ना के बराबर पहुँचाया जाता है। लेकिन भारत में आज की डेट में ट्रेंड बन चुका है कि अगर आपको कोई प्रोटेस्ट करना है, यदि आपने कोई पब्लिक प्रॉपर्टी या फिर किसी की गाड़ी नहीं जलाई तो फिर वो प्रोटेस्ट तो कहीं मतलब कोई मतलब ही नहीं है उसका। इसीलिए आप देखिए कि Agneepath scheme को लेकर भी जो प्रोटेस्ट हुआ, कितनी ट्रेनें जला दी गई, कितनी ट्रेनें ठप्प कर दी गई, कितनों की तो पब्लिक प्रॉपर्टी जो है उसको नुकसान पहुंचाया गया। रेलवे की संपत्ति को सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचाया यहाँ पर। अलग अलग राज्यों में अलग अलग नुकसान के आंकड़े निकल कर सामने आ रहे हैं। अब ऐसे में ज़रा देख लेते हैं भाई कहाँ पे क्या नुकसान हो, जिससे कि आपको भी पता चले कि ये जो लोग आज की डेट में सेना में भर्ती होने की बात कर रहे हैं, दरअसल ये कितने ज़्यादा उपद्रवी हैं जिन्होंने कि भारत को इतना बड़ा नुकसान दे दिया है सिर्फ और सिर्फ प्रदर्शन के नाम पर। इसीलिए आंकड़े जाना ज़रूरी है। पिछले चार दिन से Agneepath योजना पर देश के कई हिस्सों में भारी बवाल मचा है। इसमें ट्रेनों को सबसे ज़्यादा निशाना बनाया गया। इससे रेलवे की संपत्ति और यात्रियों के रिफंड को कुल मिलाकर करीब एक हज़ार करोड़ से ज़्यादा के नुकसान की आशंका है। यही नहीं, बारह लाख लोगों की यात्रा रद्द भी कर दी गई। नौ सौ बाईस मेल एक्सप्रेस रद्द हुई, एक सौ बीस मेल ट्रेनें आंशिक रूप से रद्द हुई, डेढ़ लाख यात्रियों को बीच रास्ते में ट्रेन छोड़नी पड़ी, पाँच लाख से ज़्यादा पीएनआर रद्द हुए, करीब सत्तर करोड़ रुपए का यात्रियों को रिफंड दिया गया। पूर्व मध्य रेल जोन को दो सौ इकतालीस करोड़ रुपए की संपत्ति का नुकसान हुआ और जिस सार्वजनिक संपत्ति को प्रदर्शनकारियों द्वारा अंधाधुंध निशाना बनाया जा रहा था उसमें करोड़ों करदाताओं की गाड़ी कमाई लगी हुई थी। अब देखिए, समझने वाली बात यह है कि चार दिनों में देश भर में करीब नौ सौ बाईस मेल एक्सप्रेस ट्रेनें रद्द हुई। यदि एक पीएनआर पर तीन यात्री भी माने तो कुल पाँच लाख से ज़्यादा पीएनआर रद्द हुए हैं। हर ट्रेन में औसतन बारह सौ से पंद्रह सौ तक यात्री चलते हैं, जिससे करीब बारह लाख लोगों की यात्रा कैंसिल हुई। रेल मंत्रालय ने एग्जाम्पल देते हुए बताया कि यदि एक यात्री का किराया कम से कम छह सौ रुपये माने तो कुल सत्तर करोड़ रुपए का रिफंड लौटाया जा रहा है। इसमें एसी थर्ड, सेकंड एसी और फर्स्ट एसी के किराए को शामिल करें तो रिफंड सौ करोड़ के भी पार चला जाएगा। आठ सौ सत्ताईस पैसेंजर ट्रेनें कैंसिल रहीं, एक सौ बीस मेल एक्सप्रेस ट्रेनें आंशिक रूप से कैंसिल रहीं, जिससे करीब डेढ़ लाख यात्रियों को बीच में ही ट्रेन छोड़कर यात्रा रद्द करनी पड़ी। मेल एक्सप्रेस चौबीस कोच की होती है, इंजन बारह करोड़ रुपए का, एसी कोच ढाई करोड़ रुपए का, स्लीपर जनरल कोच दो करोड़ रुपए का होता है और एक ट्रेन तीस करोड़ रुपए की पड़ती है। विरोध में इक्कीस ट्रेनें अलग अलग जगह पर जलाई गई हैं। अब आप इसी से अंदाजा लगा सकते हैं कितने का नुकसान हुआ। अगर हम राज्यों के हिसाब से जो सार्वजनिक संपत्ति को नुकसान पहुंचाने के जो मामले हैं उनकी बात करें तो दो हज़ार उन्नीस और बीस के आंकड़े हमारे सामने हैं। सबसे ज़्यादा ये मामले यूपी में हुए। यूपी में दो हज़ार उन्नीस में जहां इक्कीस सौ मामले हुए, वहीं दो हज़ार बीस में बाईस सौ सत्रह। इसके बाद झारखंड का नंबर आता है, इसके बाद बिहार का, फिर मेघालय का, फिर पंजाब का और उसके बाद कश्मीर का।
लेकिन Agneepath योजना को लेकर विरोध प्रदर्शन 19 राज्यों तक पहुंच चुका है। इस दौरान यूपी बिहार में सार्वजनिक संपत्ति को लेकर ज्यादा नुकसान पहुंचाया गया। नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो मतलब एनसीआरबी की 2020 की रिपोर्ट में देखें तो ऐसे मामलों में 28 परसेंट तक की कमी आई थी, लेकिन यूपी समेत छह राज्यों में केस बढ़े थे। केस की संख्या में उत्तर प्रदेश सबसे ऊपर है और तमिलनाडु दूसरे नंबर पर है। वहीं महिंद्रा ग्रुप के चेयरमैन आनंद महिंद्रा, आरजीपीवी एंटरप्राइजेस के चेयरमैन हर्ष गोयनका, टाटा सन्स के चेयरमैन एन चंद्रशेखर व बायोकॉन के चेयरपर्सन किरण मजूमदार शॉ ने Agneepath योजना का समर्थन किया है और ये भी कहा है कि प्रशिक्षित युवाओं के लिए रोजगार के अच्छे मौके हैं, हिंसा और उपद्रव गलत है। अब आप जरा खुद सोचिए कि प्राइवेट सेक्टर की अगर कंपनियां इस तरह की बातें कर रही हैं कि इसमें कुछ फायदा है, तो आपको समझना चाहिए कि प्राइवेट सेक्टर का जो व्यक्ति होता है वो नफा नुकसान देखने के बाद ही आगे बढ़ता है। यदि वो आगे बढ़ रहा है इन चीज़ों को लेकर तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो फायदे की बात होगी। मेरे स्टूडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।